भारत और न्यूजीलेंड की बीच वर्ल्ट टेस्ट चैंपिंशिप फाइनल के चौथे दिन का खेल लगतार बारिश के कारण रद कर दिया गया साथ आम्टम में सोमवार को सुबह से ही बारिश हो रही थी जो खेल रद होने तक भी नहीं रुकी इसकी वज़ा से अमपायर को ये फैसला लेना पड़ा बारिश इतनी हो रही थी कि मैदान से पानी निकालने तक का समय नहीं मिला वही मैच के पांच में दिन यानि मंगलवार को भी बारिश की आशंका है और ऐसे में मैच रिजर्व डे में ही कराए जाना तैय माना जा रहा है अधविक को बलट कैंसर है उसके माबाप उसके इलाज कराने में और समर्थ है इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की जरूरत है डिस्क्रिप्शन में दियो है लिंक पर जाए और अधविक की उमीद बने बता दे तीसरे दिन का खेल समाफ्थोंने तक न्यूजीलेंड ने भारत के 217 रन के जवाब में अपनी पहली पारी में दो विकेट पर 101 रन बनाए थे ICC अब बरबाद समय की भरपाई के लिए छटे दिन का उप्योग करेगी च्योंकि मैच में अभी तक केवल 141.1 ओवर ही समभव हो पाए है यदि मैच धुलता है ड्रॉ में समाफ्थ होता है तो दोनों टीमों को सैयुक्त विजेता यानि की जॉइंट विनर या जॉइंट चैंपियन घोशित कर दिया जाएगा ऐसे में फैन्स और खिलाडियों का मज़ा किरकिरा हो गया है ICC को सोचल मीडिया पर खरी खोटी सुनने को मिल रही है WTC फाइनल में बारिश के कहर को देखते हुए इंग्लेंड के पूर्व कप्तान केविन पीटरसन ने नाराज की ज और पूर्व कीवी पेसर शेन बॉन ने अपनी राय रखी लक्षमर ने कहा कि ये प्रशन्सकों के लिहास से दुख ही करने वाली और हतोद्साहित करने वाली बात है उन्होंने कहा कि ICC ने मेगा फाइनल के लिए नियम ही सही नहीं बनाए क्योंकि दिन की समापती पर हर ट सवाल अब ये है कि अगर बारिश रही तो क्या ये रिजर्व डे को मिला कर भी मैच पूरा हो सकता है। अच्छी बल्लेबाजी होती है तो यहां से एक टीम जीत सकती है। अठत्तर लाक रुपए मिलेंगे। न्यूस तक ब्योडो। अच्छी अच्छी झाल अच्छी हॉब्स